स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आठ प्रकार के अकाउंट खुलते हैं। ये इन्फॉर्मेशन आपको पहली बार आज मैंने आपको बताई है, लेकिन आपके मन में कन्फ्यूजन है कि यार मेरा तो एक ही प्रकार का अकाउंट है, सेविंग अकाउंट, तो ये सात किस प्रकार के अकाउंट है जो SBI Bank में खोले जा सकते हैं। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए, सारी डिटेल के साथ बात करेंगे। सात किस प्रकार के अकाउंट है, कौन-कौन लोग खोल सकते हैं और इन पर जो भी आपका फ़ायदा होगा वो अकाउंट भी आपको लास्ट में ज़रूर बताने वाला हूँ कि कौन सा अकाउंट आपको ओपन करवाना चाहिए। तो चलो पहले बात करते हैं, एक नंबर पे जो अकाउंट आता है उसे अकाउंट को कहा जाता है basic saving bank deposit account. तो इस अकाउंट को समाज के गरीब वर्गों के लिए खोला जाता है, जिसमें आपको कोई भी चार्जेस देने की जरूरत नहीं है। यह अकाउंट वो लोग खुलवा सकते हैं जिनको केवल एक बैंक अकाउंट चाहिए जिसमें पैसे आ सकें और वो किसी को पैसे भेज सके। बस उन्हें न तो ज़्यादा debit card, credit card, chequebook की आवश्यकता है, बस साधारण ज़िंदगी जी रहे हैं, उनके लिए ये अकाउंट सबसे इम्पोर्टेंट है। दो नंबर पे जो अकाउंट आता है उसे कहा जाता है basic saving bank deposit small account. तो इस अकाउंट में क्या है, आपकी एज 18 साल होनी चाहिए और यदि आपके पास वैलिड केवाईसी डॉक्यूमेंट नहीं है फिर भी आप इस अकाउंट को ओपन करवा सकते हो, यानी पैन कार्ड, आधार कार्ड दोनों चाहिए। यदि आपके पास ये नहीं है तो आप वोटर आईडी कार्ड या अन्य कोई भी भारत सरकार के द्वारा जारी किया गया दस्तावेज दिखाकर आप इस अकाउंट को ओपन करवा सकते हो। और जब आपके पास वैलिड केवाईसी डॉक्यूमेंट हो जाए तो इसे नॉर्मल सेविंग अकाउंट में आप कन्वर्ट भी करवा सकते हो। ये अकाउंट भी उन गरीब वर्गों के लिए खोला जाता है। तीन नंबर पे जो अकाउंट आता है उसे कहा जाता है सेविंग बैंक अकाउंट। तो ये अकाउंट सभी भारतीय लोग खोल सकते हैं। जो हम ब्रांच में जाके अकाउंट ओपन करते हैं उस अकाउंट को कहा जाता है सेविंग बैंक अकाउंट। चार नंबर पे जो अकाउंट आता है उसे कहा जाता है सेविंग अकाउंट फॉर माइनर्स। तो ये अकाउंट आप यदि पेरेंट्स हो तो आपके बच्चों के लिए SBI Bank में अकाउंट खोल सकते हो, उसमें यह कैटेगरी का अकाउंट ओपन होगा। तो आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही होगी तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर दो। अगला जो बैंक अकाउंट आता है वो है सेविंग प्लस अकाउंट। तो इस अकाउंट में क्या होता है, ये एक नॉर्मल सेविंग अकाउंट ही होता है, लेकिन इसमें ऑटोमेटिक एक थ्रेशोल्ड लिमिट लग जाती है जिससे पैसे ऊपर जाने के बाद में ऑटोमेटिक टर्म डिपॉजिट बन जाता है। यानी आपने वो थ्रेशोल्ड लिमिट दस हज़ार रुपये की कर रखी है, तो जैसे ही आपके अकाउंट में दस हज़ार रुपये से बैलेंस ज़्यादा होगा तो ऑटोमेटिक एक टर्म डिपॉजिट बन जाएगी। टर्म डिपॉजिट का मतलब है एक एफडी बन जाएगी। क्यों कंफ्यूज कर रहा हूँ मैं आपको। तो अगला बैंक अकाउंट आता है मोटर एक्सीडेंट क्लेम अकाउंट। तो देखो इस अकाउंट को आप तभी ओपन करवाइए जब आपने कोई गाड़ी लोन पे ली हुई है, तब उसमें दुर्घटना हो जाती है, भगवान ना करे लेकिन दुर्घटना हो जाती है, जो चला रहा है उसकी मृत्यु हो जाती है, तो जो उसके दस्तावेज है, डॉक्यूमेंट है, उन क्लेम आएगा और भी आपको बहुत सारे प्रकार की फॉर्मेलिटीज़ करनी पड़ती है। तो उन सारी फॉर्मेलिटीज़ को मेंटेन करने के लिए SBI Bank ने एक स्पेशल अकाउंट बनाया है, जिस अकाउंट के बारे में आपको बता रहा हूँ। तो जो भी आपको क्लेम मिलेगा वो इसी अकाउंट में मिलेगा, उसके लिए आप ये अकाउंट ओपन करवा सकते हो। अगला जो बैंक अकाउंट है उसे कहा जाता है रेसिडेंट फॉरेनर करेंसी अकाउंट। तो इस अकाउंट में आप विदेशी मुद्राओं को रख सकते हो। जैसे आप अमेरिका में रहते हो, डॉलर कमाते हो, तो आप इस अकाउंट में वो डॉलर जमा करवा सकते हो। उसके लिए आप ये अकाउंट ओपन करवा सकते हो। इस वीडियो का लास्ट यानी आठवां बैंक अकाउंट जो हम सब ने ओपन करके रखा है और मैं इसी अकाउंट को आपको प्रेफर करूंगा। जैसे मैंने वीडियो के शुरुआत में बोला था कि आपको कौन सा अकाउंट ओपन करना चाहिए, तो जो ये आठवें नंबर का बैंक अकाउंट है यही आपको बैंक अकाउंट ओपन करना चाहिए। इस अकाउंट का नाम है Insta plus video KYC saving account. तो इस अकाउंट को आप घर बैठे खोल सकते हो। आपके पास आधार कार्ड व पैन कार्ड होना ज़रूरी है और आधार कार्ड में आपके मोबाइल नंबर रजिस्टर होना ज़रूरी है। उसके साथ ही आप इस बैंक अकाउंट को ओपन करवा सकते हो। सात दिन के अंदर आपको पोस्ट ऑफिस में डेबिट कार्ड मिल जाएगा और चेकबुक व पासबुक के लिए आपको ब्रांच में जाना होगा। तो ये आठ अकाउंट आपको कैसे लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और आने वाले समय में आप कौन सा अकाउंट ओपन करवा रहे हो ये भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, चैनल पसंद आया हो तो सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।